पिली भीत में सौच को गई किशोरी का अग्याद बदमासों ने गला काट कर उसकी हत्या करने का प्रयास किया किसी तरहे पिडिता बदमासों के चंगुल से छूट कर लहू लुहान हालत में अपने घर पहुंची जिसको परिजनों ने इलाज के लिए सीसी में भरती करवाया वही सूचना पर पहुंची पुलिस ने पिडिता की तहरीर के अधार पर जाँज परताल शुरू कर दी है जोरी को अग्यात दबंगों ने घेर कर उसके साथ असलीलता करते हुए धारदार हतियार से जान से मारने की कोशिस करी किसी तरहे पिडिता लहु लुहान हालत में आनन फानन में बदमाशों के चंगुल से छूट कर अपने घर पहुंची जिसको गायल अवस्ता में परिजनों ने सीसी में भरती कराया जिसका प्रातमे कुपचार के बाद गंभीर हालत में चिकस्तकों ने जिलास्पताल रफर कर दिया वहीं सूचना पर पहुंची पोलिस ने परिजनों की तहरीर के अधार पर मामले की जांच परताल शुरू कर दी है पिड़िता की हालत गंभीर बनी हुई है जिसका जिलास्पताल में इलाद जारी है बेहोशी की हालत में भरती पिड़िता के होश में आने का पोलिस इंतजार भी कर रही थी उसके बयानों के अधार पर आरोपी डबंगों के खिलाफ कड़ी कारवाही का परिजनों को अश्वासन भी दिया गया है पिडिता के भाई अनूप ने बताया कि साथे बारा बजे कल सौच के लिए गई थी उसके बाद लहुलुहान हालत में घर पहुँची तो पूछा कि क्या हुआ तो उसने बताया कि आखों पर पट्टी बांध कर कुछ दबंगों ने जबर्दस्ती किये और मेरा गला काड़ दिया आनन्फानन में घायल अवस्था में अस्पताल में भरती कराया गया क्या नाम है आपका अनुप क्या हुआ आपकी बैन को अरे भाई जे थाड़े बारा से यह जिए इस लेटनी करने के लिए तो जे उधर से यह इसका गला इसका पटा हुआ था फिर आपने पूछा क्या हुआ अब यह पूछा तो यह बोटी कि मेरे अबर ने खटी आपकी मेरे आख में पटी बांग दी तर मुझे पता गी जहाँ पता ही निलगा कैसे गट गिया कहा के रहने वाले आप गिराम की ज्रौना दॉप साब, एक लड़की आई है गला कटे हुई, क्या है पुरा मामला? पुरनपुर थाना छेत्र में कल पुलिस को एक सूचना मिली थी जिसमें की एक युवती के गले पर वार कर धारदा किसी चीज से गला काटने की सूचना थी जिस पर की तुरनपुर थाना देक्ष द्वारा इसमें लड़की का मेडिकल कराये गया उसको भर्ती कराये गया और इन से तहरीर लेकर इसमें अभयोग पंचुकित किया गया है इस इस मामले की पुरी चानबीन चल रही है युगती द्वारा बताया कि उसको किसी ने पीछे से उस पर हमला किया जिसको कि उसमें देखा नहीं है तो इसमें हम लोग ने अभयोग पंचुकित के तर इसमें आगे चांच कर रहे हैं और जो भी जांच में निकल के आता है उसक आधार पर हम लोग आगे इसमें प्रभावी कारवाई करेंगे और सक्ति कारवाई करेंगे